Hello guys, welcome back to your favourite channel Logical Fantasy Trick. दोस्तों इस वीडियो में मैं बात करूंगा एशिया कप के अगले मैच की, और ये जो मैच होगा ना ये सुपर फोर का फिफ्थ मैच होने वाला है। सो गाइज इस मैच में मैं आपको ब्रीफली थोड़ा सा बताऊंगा हिस्टोरिकल डेटा, क्योंकि यार ये जो सिनेरियो क्रिएट हो रहा है पिछले साल के जैसा ही हो गया हुआ है। एंड 2017 का एक आ, दो, आ, क्या कहते हैं मैच था, उसके अंदर हो रखा है इंडिया और पाकिस्तान की बात अगर मैं करूँ तो, लेकिन ये मैच श्रीलंका और पाकिस्तान के बीच में होने वाला है और ये मैच जो भी टीम जीतेगी वो सीधा सीधा इंडिया जो क्वालिफाई कर चुकी है उनके साथ वो मैच खेलेगी। और अगर बारिश होगी तो आप मान के चलो कि क्या कहते हैं उसको श्रीलंका क्वालिफाई कर जाएगी। तो थोड़ा सा बारिश का डर रहेगा पाकिस्तान के साथ में, और बहुत ज्यादा हिस्टोरिकल मैच ये होने वाला है क्योंकि एक तरफ इंडिया के हार के बाद पाकिस्तान की टीम में बहुत सारे चेंजेस देखने को मिलेंगे। हम सबकी बात करेंगे, आपको पिच रिपोर्ट डिटेल्स में समझाएंगे कि ये पिच बिहेव कैसा कर रहा है, इसके नेचर को समझिए। आपने तीन तीन मैच देखे एशिया कप के, लेकिन समझना यह है हमें कि आज ये पिच कैसा बिहेव कर सकता है, इसका नेचर अगर आप समझ जाएंगे आपकी टीम काफी बढ़िया यूनिक क्रिएट हो सकती है। हम आपको वो सब बताएंगे जो आपको एक कंप्लीट यूनिक टीम क्रिएट करने में काफी ज्यादा हेल्प करेगा। आपको बताएंगे हम कि श्रीलंका अगर पहले बैटिंग करे तो आपकी टीम का कैप्टन वाइस कैप्टन कौन होना चाहिए, पाकिस्तान अगर पहले बैटिंग करे तो आपकी टीम का कैप्टन वाइस कैप्टन कौन होना चाहिए, किस टीम के विकेट कीपर के साथ जाना है, क्या दासन शनाका आज भी फ्लॉप हो जाएंगे जिनका हेड टू हेड में रिकॉर्ड बहुत बेहतरीन देखने को मिलता है। तो बहुत सारे सवाल है जिन सबका आंसर हम करते हुए चलेंगे। फिलहाल मैं आपको सबसे पहले पिच रिपोर्ट बताना चाहूंगा। दोस्तों मैं इस वीडियो के अंदर भी पांच ग्रैंड लीग के पॉइंट शेयर करूंगा। पिच रिपोर्ट सबसे पहला होता है, कैप्टन वाइस कैप्टन किसको बनाना है वो बताऊंगा, फिर स्ट्रक्चर क्या लेके चलना है ये भी बताऊंगा। ड्रीम टीम का स्ट्रक्चर मोस्ट प्रोबेबली आपको वही बनता दिखाई देगा। पिच रिपोर्ट अगर मैं आपको समझाऊं, इसको समझने के लिए हमें देखना होगा। फिलहाल तो मैं आपको ये बता दूं आज भी बारिश के चांसेस हैं, हर जगह आप देख सकते हो। यह आज का है वेदर रिपोर्ट जो मैंने यहाँ पर मेंशन किया है। लेकिन दोस्तों मैं सबसे पहले आपको बताना चाहूंगा इस पिच का नेचर। अभी इस पिच के नेचर के बाद मैं आपको वो जो अपडेट आए हैं दोनों ही टीम के अंदर मैं कोशिश करूंगा वो आपको बता दूं, स्पेशली पाकिस्तान की टीम की तरफ से। ये रिसेंट कुछ मैचेस है जो यहाँ पर हो रखे हैं, इन सबको आप तो समझ ही चुके हैं, बैक टू बैक में तीन मैच से समझा ही रहा हूं। लेकिन हमें देखना क्या है, देखना है अभी जो तीन मैच हुआ है ना, अभी सेकंड मैच हुआ है और उसके बाद दोस्तों अगर आप ध्यान से देखेंगे थर्ड मैच हुआ है, उसके बाद फोर्थ मैच हुआ है। ये सुपर फोर का जो है वो सभी मैचेस है। अब इसमें देखेंगे सेकंड मैच में श्रीलंका दो सौ सत्तावन बनाती है नौ विकेट के नुकसान पे, बांग्लादेश दो सौ छत्तीस ऑल आउट हो जाती है। इस मैच में स्पिनर को कितने विकेट मिले थे, चार। तीसरा मैच होता है इंडिया पाकिस्तान का, इंडिया तीन सौ छप्पन बनाती है, पाकिस्तान ऑल आउट हो जाती है एक सौ अट्ठाईस पे। इस मैच में स्पिनर को मिले थे छह विकेट। यहां देखिए चौथा मैच, अभी आखिरी मैच हुआ इंडिया श्रीलंका का, श्रीलंका ऑल आउट हो जाती है और इंडिया भी ऑल आउट हो जाती है। इस मैच में स्पिन को मिले टोटल सोलह विकेट। तो ओवरऑल जो मैं पहले डे से, डे वन से मैं कहते आ रहा हूं कि यार यहां पर इस वेन्यू पर मिनिएचर जो है बेसिकली ऐसा है कि यहां पर स्पिनर जो है वो ज्यादा विकेट निकालते हैं। यहां पर पुराने जितने मैचेस हैं सब में देख सकते हैं स्पिनर का नेचर ही है। और ये तो कोई इत्तेफाक नहीं होगा, एक दो तीन चार पांच छह और उसके बाद छह सात आठ नौ, नौ मैच में लगातार रिसेंट के स्पिनर्स ने ही ज्यादा विकेट निकाले। इस मैच को अगर आप ध्यान से देखेंगे, इसमें पेसर्स ने निकाला था, तो उस पेसर उस पेसर्स के लिए बहुत ज्यादा फर्क भी नहीं पड़ता है कि पिच से कितना किसको ज्यादा सपोर्ट रहने वाला है, क्योंकि वो पाकिस्तान के पेसर्स हैं तो उनके पास वो क्वालिटी भी अवेलेबल है, जैसे हमारे इंडियन टीम के अंदर क्या कहते हैं बुमराह के पास है। तो इसीलिए हमें ऑब्जर्व ये करना है कि ये वेन्यू बेसिकली इनका नेचर है कि स्पिनर को ये विकेट ज्यादा से ज्यादा फेंकता है। रन पैटर्न देखेंगे तो हाई स्कोरिंग मैच भी हमें देखने को मिला, लो स्कोरिंग मैच भी यहाँ पर हम देख सकते हैं चेजिंग करते हुए, और ये सब होता है बारिश के वजह से, ये सब ध्यान देना। तो आज भी हम अपनी टीम में जो स्पिनर्स होंगे क्वालिटी वाले उनको लेने की कोशिश करेंगे। स्पेशली पाकिस्तान के प्लेइंग इलेवन को देखेंगे, उन्होंने अपनी इस टीम के अंदर काफी ज्यादा स्पिनर्स को बैक किया है। तो हम इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए अपनी टीम में प्लेयर्स को लेने की कोशिश करेंगे। अगर हम अपडेट की बात करें यार तो काफी सारे अपडेट हमें देखने को मिलते हैं। दो मिनट लेंगे आपका, आपको सारा अपडेट दे देंगे। टीम न्यूज की बात कर लेते हैं, सबसे पहले पाकिस्तान की टीम में ही देखेंगे जमन खान को बैक किया गया है रिप्लेसमेंट नसीम शाह की जगह पर, ठीक है, जमन खान खेलेंगे। उसके बाद दोस्तों अगर आप ध्यान से देखेंगे तो मोहम्मद वसीम जूनियर और मोहम्मद हारिश भी रिप्लेस होकर के आए हैं। फखर जमन की जगह मोहम्मद हारिश को लाया गया है और मोहम्मद वसीम जूनियर को लाया गया है टीम के अंदर, जो आज आपको खेलते दिखेंगे। सऊद शकील भी खेलेंगे और वो आगा सलमान की जगह पर खेलेंगे। उसके बाद दोस्तों अगर आप ध्यान से देखे होंगे, आगा सलमान को इसलिए आउट किया गया है क्योंकि स्वीप शॉट खेलते हुए रविंद्र जडेजा के अगेंस्ट में वो आउट हो गए थे। उसके बाद दोस्तों मोहम्मद नवाज भी आज आपको खेलते दिखाई देने वाले। मोहम्मद नवाज फहीम अशरफ की जगह पर आए हैं, जो मैं सेकेंड मैच में भी बताया था आपको कि यार ये वेन्यू ऐसा है ना जहां पर फहीम अशरफ की जगह मोहम्मद नवाज को खिलाना चाहिए, लेकिन टीम मैनेजमेंट ने नहीं खिलाया, लेकिन आज वो खिला रही है, जो कि अच्छी स्ट्रैटेजी हो सकती है। नवाज बहुत बेहतरीन स्पिनर की कैटेगरी में आते हैं। शाहनवाज दहानी भी आ, क्या कहते हैं बैकअप के तौर पे टीम के अंदर डाले गए हैं, लेकिन कंफर्म नहीं है कि वो आ, खेलेंगे या नहीं खेलेंगे क्योंकि उनका रिप्लेसमेंट अभी घोषित हुआ नहीं है। तो ये कुछ अपडेट है, बाकी बारिश के तो चांसेस हैं ही। अब मैं चलिए आपको दोनों टीम का कंपैरिजन करके बताता हूं। अभी जो लाइनअप में ऐड हुए प्लेयर्स उसके अकॉर्डिंग हेड टू हेड देखेंगे तो अभी भी पाकिस्तान ही फेवर कर रही है, आ, लेकिन हम बात करेंगे दोस्तों दोनों टीम के कंपेरिजन की, डिटेल कंपेरिजन की। दोस्तों आगे बढ़ ही रहा हूं, आप सबसे कहना चाहूंगा चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लीजिए, या पुराने हो तो भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं हमेशा ही लेटेस्ट अपडेट करके वीडियो डालने की कोशिश करता हूं। ऐसे में आपसे वीडियो मिस ना हो जाए, इसलिए चाहता हूं मैं कि आपके फोन में नोटिफिकेशन ऑन हो, और वो तब होगा जब आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ऑल पे सेट कर लेंगे, तभी ये चीजें हो पाएगी। I am sorry for space, ये चीज आप ध्यान देकर के चलना। अब मैं चलिए दोनों टीम का बताता हूं किस तरीके से दोनों टीम का लाइनअप रहेगा। पाकिस्तान की टीम में अगर आप ध्यान देंगे मोहम्मद हारिस और इमामुल हक आपको ओपन करते दिखेंगे। बाबर आजम है, उसके बाद मोहम्मद रिजवान है, सऊद शकील है, इफ्तिखार अहमद। उसके बाद गाइस यहाँ पर बा, बात आती है बॉलिंग डिपार्टमेंट की, शादाब खान हो गए, मोहम्मद नवाज हो गए, शाहीन शाह अफरीदी, मोहम्मद वसीम जूनियर और जमन खान है। ये सारे कुछ प्लेयर आपको खेलते दिखेंगे। ज्यादातर ओवर इनकी टीम के अंदर यही पांचों बॉलर करते दिखाई देने वाले। इन सब केसेस आपको इफ्तिखार अहमद भी बॉलिंग करते दिख जाए। श्रीलंका की टीम में मोस्ट प्रोबेबली कोई चेंजेस ना देखने को मिले। पैथम निशंका, करुणारत्ने ओपन करेंगे। फर्दर बैटिंग ऑर्डर इनका देख सकते हो, बाकी के बॉलिंग ऑप्शन यहां से देखने को मिल रहा है। दोनित वेलागे हो गए, महेश ठिकशाना हो गए, रजीता हो गए, पटिराना हो गए। यहाँ पर सी एस लंका भी बॉलिंग कर सकते हैं, इस बात का ध्यान देना क्योंकि वो एक ऑफ ब्रेक बॉलर है। और सामने वाली टीम में अगर आप ध्यान से देंगे देखेंगे तो आपको लेफ्ट हैंडर भी नजर आते हैं सऊद शकील के तौर पर। तो ये सारी बातें ध्यान देना है और उसके बाद ही अपनी टीम को आपको क्रिएट करना है। आगे चलिए दोस्तों, अगर हम बात करें पहले क्या कहते हैं उसको कैप्टन और वाइस कैप्टन की, तो कैप्टन वाइस कैप्टन आपको ऑलराउंडर और बैटिंग से बना करके चलना है। ऑलराउंडर बैटिंग से मोस्ट प्रोबेबली बनाना, ज्यादातर लोग जो है वो कैप्टन वाइस कैप्टन बॉलिंग से भी बनाएंगे डी वेल्लागे को आखिरी परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग, बट आपको ये गलती नहीं करनी है। दो स्ट्रक्चर सजेस्ट करूंगा, पहला है एक तीन तीन चार का, चार बॉलर के साथ जाना, दूसरा दो दो तीन चार का। ये दोनों स्ट्रक्चर आपको अपनी टीम में ट्राई करके चलने चाहिए। इसी स्ट्रक्चर से ड्रीम टीम बनता आपको दिखाई देगा। चलिए मैं बात कर लेता हूँ श्रीलंका की टीम से किसको अपनी टीम में आपको लेकर के चलने चाहिए। मैं अगर बताऊं यार श्रीलंका की टीम की तरफ से, तो इनकी टीम में ज्यादातर चांसेस होते हैं कि शुरुआत के ओवर और अंत के ओवर जो है वो पथिराना कर जाए एंड आपको यहाँ से रजीता कर जाए, लेकिन वेन्यू से टर्न रहने वाला है तो उन सब चीजों का थोड़ा सा कॉम्बिनेशन हमें देखने को मिलने वाला है, मिश्रण देखने को मिलने वाला है, जिस तरीके से हमने आखिरी मैच के अंदर एक्सपेक्ट किया था। वही अगर हम बात करें दोस्तों आगे तो यार यहाँ पे ना मैं एक चीज पॉइंट आउट करना चाहूंगा, हम आप सबको ना ग्रैंड लीग की तीन टीम टेलीग्राम पे प्रोवाइड करते हैं इस तरीके से। बहुत सारे लोगों को नहीं पता इसलिए मैं बता देता हूँ थोड़ा सा ब्रीफली, एक सेकंड दीजिए आप हमको। ग्रैंड लीग पिक आपको इस तरीके से बताते हैं, grand league captain vice captain भी इस तरीके से बताते हैं। स्मॉल लीग टीम भी मैं देना शुरू कर चुका हूं और उसकी विनिंग आपकी स्क्रीन पे है। काफी सारे लोगों का बहुत मैसेज आता था स्मॉल लीग को लेकर के, जो काफी एक्सपर्ट है, हाई इन्वेस्टर्स है। तो अगर आप भी चाहते हो डेली एटलीस्ट कम से कम यार पांच सौ हजार रुपए भी लगा करके अच्छा खासा अमाउंट विन करना स्मॉल लीग में, आप आइए खेलिए, मेरी जिम्मेवारी है कि आपको जितवाना, ठीक है। आपको दस में से एटलीस्ट मैं आपको आठ मैच तो hundred percent one sided clean sweep करवा के दूंगा। आप स्मॉल लीग में आकर के ज्वाइन है, क्योंकि जब मैं खुद खेलता हूं तभी आपको गाइड करता हूं। लिंक डिस्क्रिप्शन में जरूर जुड़ना। बाकी आगे मैं आपको अभी इस मैच का captain vice captain fix player भी बताने ही वाला हूं। फिलहाल मैं एक एक करके सारे प्लेयर के बारे में देख लेता हूं, किसको लेना है किसको नहीं लेना है, क्यों लेना है, तब हम आगे आपको सारी चीजें आपको बताएंगे। फिलहाल दोस्तों सबसे पहले आपकी स्क्रीन पे पैथम निशांका की बात करेंगे। पैथम निशांका एक ऐसे खिलाड़ी है जिनके ओवरऑल परफॉर्मेंस अगर आप देखेंगे नो डाउट आपको एक डिसेंट परफॉर्मर दिखाई देंगे जो आपको ओडीआई फॉर्मेट के अंदर देखने को मिलेंगे। ये और बात है आखिरी के कुछ मैच जो है ये उतने अच्छे अच्छे, अच्छे से परफॉर्मेंस इनका नहीं निकल कर आया है। आखिरी मैच के अंदर भी छह रन बना करके आउट हो गया है। लेकिन what about के भाई आगे जो प्लेयर्स है, यहाँ से करुणा रत्ने की बात कर लो या फिर बात कर लो कुशल मेंडिस की, इन सब में हमें जो सबसे सेफ ऑप्शन लग रहा है निशांका ही लग रहा है। तो पहले बैटिंग के अंदर आप इस प्लेयर को ट्राई करने की कोशिश करना। करुणा रत्ने की अगर मैं बात करूँ यार तो ये ये ना लास्ट के चार मैच से उतना ज्यादा ट्रस्ट क्रिएट नहीं कर पा रहे, ठीक है। तो इस हिसाब से उतने अच्छे पिक नहीं हो जाते हैं, आप छोड़ करके ही चलिए, वो ज्यादा बेहतर ऑप्शन रहेगा, या फिर आप निशांका के साथ डिफरेंशियल ले जाना। लेकिन हमारी टीम में निशांका रहेंगे, मैं इनको छोड़ के चलूंगा। कुशल मेंडिस को मैं अपनी टीम में पहले बैटिंग में लूंगा क्योंकि सबसे सेफ ऑप्शन टॉप ऑर्डर में श्रीलंका की टीम में यही हमें नजर आ रहा है। ओवरऑल परफॉर्मेंस भी देख सकते हैं, रिसेंट फॉर्म भी देख सकते हैं। आखिरी मैच के अंदर भले इनके परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं आया, पंद्रह रन बनाकर के आउट हो गए, लेकिन यार ओवरऑल बहुत बेहतरीन ऑप्शन पहले बैटिंग के अंदर एक बेहतरीन सीवीसी के चॉइस में से भी एक रह, रहेंगे। सदीरा समार विक्रमा, इन्होंने नाइंटी थ्री का जो स्कोर किया, उसके बाद जो आखिरी मैच इन्होंने खेला सेवनटीन के स्कोर पे ये आउट हो गए।
लेकिन यार प्लेयर के अंदर पोटेंशियल है, क्योंकि अभी इनका परफॉर्मेंस देखेंगे, यहाँ देखिए तेरह रन के बाद छत्तीस रन है, चौवन रन है, फिर तीन रन है, फिर 93, फिर अभी सत्रह रन इन्होंने बना करके आउट हुआ। लेकिन मैं उम्मीद कर रहा हूँ ग्रैंड लीग की टीम के अंदर ये बैक कर सकते हैं, पोटेंशियल इस प्लेयर के अंदर है और ये कभी भी आपको बैक करते दिख सकते हैं। सो मेक श्योर करना ग्रैंड लीग की टीम जब क्रिएट करना तो पहले बैटिंग के अंदर इनको जरूर लेके जाना, और खास करके इनकी जगह पर आप चाहो तो आपने चैरित श्रीलंका को लेकर के जा सकते हो, क्योंकि इनके साथ बॉलिंग का भी बैकअप रहेगा। बैटिंग तो ये करके अच्छा कर ही जाएंगे, तो बॉलिंग बैकअप के हिसाब से अगर आप ज्यादा सेफ जाना चाहो आपके लिए बेहतरीन ऑप्शन रहेंगे चैरित श्रीलंका, इवन वॉइस कैप्टनसी के भी बेहतरीन चॉइस में से एक रहेंगे। आगे अगर हम बात करें धनंजय डी सिल्वा, अगेन एक बेटर ऑप्शन वॉइस कैप्टनसी के चॉइस के, ये आपको हंड्रेड परसेंट ज्यादा से ज्यादा ओवर कराते दिखने वाले हैं। पाकिस्तान की टीम के अंदर अगर आप ध्यान से देखेंगे आपको इमामुल हक जो है वो लेफ्ट हैंडर नजर आएंगे, उसके बाद और भी प्लेयर्स आपको कुछ नजर आ जाएंगे, इस हिसाब से इनके चांसेस भी बढ़ जाते हैं। तो इसलिए आप इस प्लेयर को अपनी टीम में, मैं तो ये सजेस्ट करूंगा कि फिक्स लेकर के जाइएगा, वो ज्यादा बेहतर ऑप्शन रहेगा, इनके विकेट मिलने के चांसेस ज्यादा है। दासन शनाका की अगर मैं बात करूं यार, तो दासन शनाका देखिए ओवरऑल परफॉर्मेंस इनका देखेंगे ना बहुत खराब दौर से ये गुजर रहा है, लेकिन अगर आप इनका हेड टू हेड देखेंगे यहाँ पर इनका परफॉर्मेंस ठीक ठाक है, हालांकि वेन्यू पे उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए हैं चौदह पंद्रह मैच के अंदर। तो यहाँ पर इनके साथ तीन चीज नहीं है, पहली चीज ओडीआई के अंदर फॉर्म, दूसरी चीज वेन्यू के अंदर परफॉर्मेंस, तीसरी चीज रिसेंट फॉर्म, ये तीनों नहीं है। लेकिन इनके पास क्या है, एक है हेड टू हेड परफॉर्म करने का जज्बा, जो आज ये पंट प्लेयर के तौर पे निकल करके आ सकते हैं। तो आज इस प्लेयर को अगर आप ग्रैंड लीग की मल्टीपल टीम क्रिएट करना, उस टीम के अंदर अपनी टीम में जरूर बैक करना, ये कभी भी आपको पंट प्लेयर के तौर पे साबित हो सकते हैं ग्रैंड लीग की टीम में। डनिथ वेल्लागे की अगर मैं बात करूं, इनका इनके बारे में बताने से पहले मैं आपको एक छोटा सा स्टोरी बताना चाहूंगा इंडिया वाले मैच का। इंडिया का मैच होता है, पहले मैच के अंदर कुलदीप यादव को गुच्छों में विकेट मिलता है, चार पांच विकेट निकाल लेते हैं। दूसरे मैच के अंदर भी वो वैसे ही विकेट निकालते हैं। अब क्या था ना उस मैच में मैं आपको बताऊं यार, तो वो कुलदीप यादव थे जिनके अंदर उस तरीके का टैलेंट है और वेन्यू से भी सपोर्ट था। सिमिलरली अगर आप दैनिक वेल्लागे का देखेंगे, इन्होंने आखिरी मैच के अंदर पांच विकेट निकाला आज के इस मैच में, और इन्होंने स्कोर भी किया। इवन आप इनका परफॉर्मेंस देखे होंगे तो बैटिंग से भी इन्होंने बैक किया। तो आज के इस मैच में दोस्तों मैं एक बात बताना चाहूंगा, एक तो ना ये क्या कहते हैं कुलदीप यादव है, पहली बात। दूसरी बात वेन्यू से सपोर्ट जरूर है और ना बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस के साथ आते हैं। ओडीआई फॉर्मेट में आप अगर इनका देखेंगे यार तो बहुत ज्यादा मैच के अंदर बहुत ज्यादा विकेट लेते नजर नहीं आ रहे। वेन्यू पे आखिरी मैच के परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग इनका डेटा थोड़ा सा ज्यादा बढ़ जरूर गया है। तो इस हिसाब से यार तो आपको अपनी टीम में ग्रैंड लीग की टीम में इस प्लेयर पे रिस्क लेना चाहिए और अपनी टीम से छोड़ करके चलना चाहिए। लेकिन वेन्यू से बहुत ज्यादा ही सपोर्ट है तो लेना भी तो सेकंड बॉलिंग में आप चाह, चाहो तो एक, एक आध जीएल में ट्राई करके चले जाना। लेकिन मेरा जो इतना एक्सप्लेन करने का मोटो ये है कि वो यही है कि आप अगर रिस्क टेकर हो तो ट्राई करना कि छोड़ करके चले। आ, इनकी जगह आप ठिकशाना को लेकर के जाना, Theekshana would be better option. तीन विकेट तो ये निकाल करके दो या तीन विकेट दे सकते हैं आपको इजीली, क्योंकि वेन्यू से सपोर्ट रहता है। जब जब ये बहुत अच्छा करते हैं, छह मैच में ग्यारह विकेट इन्होंने निकाल रखा है वेन्यू पे, आप पिछले मैच के अंदर विकेट इनको नहीं मिला है, तो अपनी टीम में बैक करिए। बाकी बात करें कैसन रजीता की यार, तो वेन्यू से उतना ज्यादा सपोर्ट ना होने के कारण मैं अपनी टीम में इनको छोड़ करके इनकी जगह मैं अपनी टीम में पथिराना को ही लेकर के जाऊंगा फिक्स, वो भी केवल पहले बॉलिंग के अंदर, क्योंकि यार मुझे लग रहा है पथिराना जैसे फास्ट बॉलर श्रीलंका की टीम में शायद अभी अवेलेबल नहीं है। या फिर मैं ट्राई करूंगा अगर बहुत ज्यादा टीम क्रिएट करूं तो पथिराना के साथ में कसुन रजीता को डिफरेंशियल ले जाऊं, लेकिन किसी एक पेसर्स के साथ जाना होगा तो मैं ठिकशाना के साथ पथिराना के साथ ही जाऊंगा।
कसुन रजीता को मैं ड्रॉप करूंगा। पाकिस्तान की टीम से चलिए बात कर लेते हैं। यहाँ जिस तरीके का सिनेरियो हमें देखने को मिल रहा है, Shaheen Shah Afridi power play death के अंदर ये दोनों जगह बॉलिंग करते दिखेंगे और इनके साथ होंगे मोहम्मद वसीम जूनियर और मोहम्मद नवाज का बहुत ज्यादा रोल रहेगा। मोहम्मद नवाज भी आपको शुरुआत के पावर प्ले के अंदर बॉलिंग करते दिखाई देने वाले। हारिस और इमामुल हक आपको क्या कहते हैं बैटिंग करते दिखेंगे opening. Mohammad Haris high risk high reward वाले प्लेयर है क्योंकि ये एग्रेशन के साथ खेलते हैं, लेकिन ये कभी भी चल गए ना तो आपको वन साइडेड भी जितवा सकते हैं, इस तरीके के वो प्लेयर है। बाकी बाबर आजम के बारे में क्या ही कहना है, ये सीरीज इनका बहुत बढ़िया जा रहा है, कुछ मैच के अंदर भले परफॉर्मेंस नहीं आया हो। और उसके बाद मोहम्मद रिजवान है जो कि स्पिन को बहुत अच्छा खेलते हैं और क्या कहते हैं ये वेन्यू जो है स्पिन फ्रेंडली है, तो स्पिनर को ज्यादा विकेट मिलने, ज्यादा कहते कहते हैं बॉलिंग मिलने वाला है कराने के लिए, तो इस हिसाब से एक बेटर ऑप्शन में से होते हैं। सऊद शकील के बारे में अभी हम देखेंगे, इफ्तिखार अहमद के बारे में भी अभी हम आपको बताएंगे, इफ्तिखार अहमद भी बॉलिंग करते दिख, दिख सकते हैं और शादाब खान उतने अच्छे फॉर्म में नहीं चल रहा स्पिनर की कैटेगरी के हिसाब से। चलिए एक एक करके सारे प्लेयर को देख लेते हैं। सबसे पहले जो प्लेयर है दोस्तों वो है मोहम्मद हारिस, जिनके बारे में अभी मैंने आपको बताया कि ये एक हाई रिस्क हाई रिवॉर्ड वाले प्लेयर इसलिए हो जाते हैं क्योंकि ये खेलते हैं एग्रेशन में, ये बहुत ही ज्यादा एग्रेसिव प्लेयर है, एग्रेसिव प्लेयर है और इनके अंदर वो पोटेंशियल देखने को नहीं मिलता है ओडीआई के अंदर जो इन्होंने टी ट्वेंटी फॉर्मेट में नंबर से इनका देखने को मिला था। अभी आप अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा दोस्तों इन्होंने जो ओडीआई के फॉर्मेट का मैच खेला है उसके अंदर बहुत कम परफॉर्मेंस के साथ ही आ रहे हैं। रिसेंट फॉर्म के अंदर अगर आप देखेंगे कुछ मैचेस उन्होंने खेले जहां इनका बेस्ट परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। तो एक हाईली रिस्क टेकर होने के नाते अगर आप हो तो आप जीएल के अंदर इस प्लेयर को बैक करना और सीवीसी भी कर सकते हो, ठीक है, ये बात ध्यान देकर के चलना। हाईली रिस्क टेकर हो तब ये बात ध्यान देना, क्योंकि ये अग्रेसिव प्लेयर है यार, इनके लिए ना अगर ये टिक गया तो साठ सत्तर रन बनाना कोई बहुत मुश्किल नहीं होगा, या आराम से आपको दे सकते हैं उस तरीके का रन बना करके। लेकिन अगर आप सेफ जाना चाहो तो चूंकि ये एक ओडीआई फॉर्मेट का मैच है और ओडीआई फॉर्मेट में अप्रोच होना बहुत जरूरी है, विराट कोहली जैसा अप्रोच होना बहुत जरूरी है, एग्रेशन से काम नहीं चलता है, तो इसीलिए वो अप्रोच शायद इनके पास ना हो, एक्सपीरियंस चूंकि बहुत कम है, तो आप चाहो तो सेफ जाने के लिए छोड़ भी सकते हो। इमामुल हक के साथ आप जा सकते हो तब उसके सिनेरियो में, क्योंकि ये एक बहुत ट्रस्टेड ऑप्शन में से एक हो जाएंगे आज की इस मैच के, एंड आपको इनको बैक करना चाहिए, सीवीसी में भी लेकर के जाना चाहिए। इनके बारे में मैं क्या ही बताऊं, ओडीआई का बेहतरीन खिलाड़ी माना जाता है। बाबर आजम आपकी टीम के सीवीसी होने चाहिए आज के इस मैच में, ये प्लेयर आपको बेहतरीन करते दिखने वाले हैं और आज मैं मान के चल रहा हूं इनका फिफ्टी आने वाला है और इनके साथ साथ रिजवान का भी फिफ्टी आप देखने को मिल सकता है आपको पहले इनिंग की बैटिंग के अंदर, ठीक है। तो पहले बैटिंग जब आए पाकिस्तान टीम की तो आप रिजवान को भी बैक करिएगा, ये प्लेयर स्पिन को बहुत बढ़िया खेलते हैं और सामने जो है स्पिन फ्रेंडली पिच होने के नाते ज्यादा से ज्यादा ओवर स्पिन कराने आने वाले हैं, तो इस हिसाब से आप इनको जरूर लेना। सऊद शकील की अगर मैं बात करूं यार, देखिए तीन प्लेयर मिडिल ऑर्डर में है और इन तीनों में आपको आपने अगर आप स्मार्ट डिसीजन बना लिया तो आपकी टीम बहुत यूनिक क्रिएट होगी। सऊद शकील और उसके बाद इफ्तिखार अहमद और उसके बाद दोस्तों है शादाब खान। चलिए एक एक करके बताते हैं किसको लेना है। यहां देखिए पांच मैच में उन्नीस का एवरेज है, केवल हेड टू हेड खेला नहीं, टेस्ट मैच खेले लेकिन उतना अच्छा परफॉर्मेंस वहां भी नहीं था। वेन्यू के ऊपर एक मैच खेल नौ का नौ रन इन्होंने बनाया। रिसेंट मैच अगर आप देखेंगे यहाँ इन्होंने कुछ मैच टेस्ट का खेला जहां इन्होंने बहुत लंबा स्कोर किया था। सेकेंड लास्ट मैच में फिफ्टी सेवन का स्कोर है। आज इस मैच में देखिए इस प्लेयर को आप चाहो ना तो अपनी टीम में ले सकते हो, लेकिन केवल ग्रैंड लीग की टीम में। उतने सेफ ऑप्शन हमें लग नहीं रहे क्योंकि एक्सपीरियंस के साथ नहीं आते हैं, तो जीएल में लेना और वो भी लेना भी तो अपनी टीम में आप लेकर के जाना इनको।
जब आप रिस्की टीम बना रहे हो उस टीम के अंदर, नहीं तो उनसे बेटर ऑप्शन आपके लिए इफ्तिखार अहमद रहने वाले, जो हो सकता है बॉलिंग भी कर जाए। तो इफ्तिखार अहमद, और इन्होंने वो कारनामा भी किया है। जब ये ट्रस्टेड इसलिए भी हो जाते हैं यार कि जब आ, कुछ नए प्लेयर के सामने, क्योंकि एक्सपीरियंस है पहली बात, दूसरी बात इन्होंने स्कोर किया भी है। पाकिस्तान का टॉप ऑर्डर जब जब कोलैप्स किया है इफ्तिखार अहमद बहुत बढ़िया परफॉर्म करके देते हैं, तो इस हिसाब से सेफ ऑप्शन इफ्तिखार अहमद रहेंगे। उसके बाद शादाब खान की बात करें, अगेन एक रिस्की ऑप्शन है, नीचे बैटिंग आती है, बॉलिंग से मैं उतना श्योरिटी मान के नहीं चल रहा हूँ, तो इस प्लेयर को की जगह पर अपनी टीम में आप लेना मोहम्मद नवाज को ही। वाइस कैप्टनसी के बेहतरीन चॉइस, नंबर्स भी आप इनके देख सकते हैं, इंप्रेसिव है। और इवन क्या कहते हैं यार कि ये ना शायद आपसे बेहतर बॉलिंग करके देंगे आपको मोस्ट प्रोबेबली, क्योंकि स्पिन की स्पिन फ्रेंडली पिच होने की वजह से मौका दोनों को नहीं मिलेगा, लेकिन बॉलिंग के हिसाब से ये ज़्यादा अच्छा कर पाएंगे, ये मेरा अपना विश्वास कह रहा है। बाकी आप चाहो तो डिफरेंशियल दोनों का को लेकर के चल सकते हो, क्योंकि शादाब अभी उतने अच्छे फॉर्म में चल नहीं रहे। आगे अगर हम दोस्तों बात करें शाहीन शाह अफरीदी की, शाहीन शाह अफरीदी किसी भी पिच पे आपको अपनी टीम में बैक करना चाहिए इस प्लेयर को। ये और बात है कि इंडियन टीम इंडियन टीम ने बहुत ज्यादा तोड़ा इनको, लेकिन यार प्लेयर के अंदर नो डाउट बहुत कमाल की क्वालिटी है, बहुत कमाल की क्वालिटी है। आ, हमारी टीम के अंदर, इंडियन टीम के अंदर हमारे पास विराट कोहली होते हैं, हमारे पास जज्बा के साथ खेलने वाले खिलाड़ी होते हैं, नो डाउट ये भी खेलते हैं। और वैसे के सिनेरियो में कुछ प्लेयर्स ऐसे होते हैं जो पल्ले पड़ जाते हैं, लेकिन यार प्लेयर के अंदर पोटेंशियल है, सामने वाली टीम का मतलब को धराशाही भी कर सकते हैं, इसलिए आप इसको किसी एक दो टीम के अंदर कैप्टन वाइस कैप्टन में भी ट्राई जरूर करना। पहले बॉलिंग में तो मिस बिल्कुल नहीं करना। वसीम जूनियर को भी मैं पहले बॉलिंग में ट्राई करूंगा लेकर के जाऊँ, क्योंकि इसके अंदर भी वो क्वालिटी देखने को मिलता है, पंद्रह में चौबीस विकेट निकाल करके आया हुआ है, डेफिनेटली आपको बैक करना चाहिए। जमन खान को जीएल के अंदर लेकर के जाना। अब जमन खान और वसीम जूनियर दोनों में से कोई एक ही आपकी टीम के अंदर होने चाहिए, ये बात ध्यान देकर के चलना। अदरवाइज यार ये क्या बताऊं मैं, मतलब कि ग्रैंड लीग की टीम अगर क्रिएट करना ना तो जमन खान को ही अपनी टीम में लेना, वसीम जूनियर को नहीं लेना। क्यों? क्योंकि ग्रैंड लीग की टीम में मैं ये अप्रोच लगा के चल रहा हूं, क्योंकि टीम जो है श्रीलंका की ना, इस प्लेयर को हिट करने जाएंगे, इस प्लेयर को हिट करने जाएंगे। क्यों? क्योंकि वसीम जूनियर से खराब इकोनॉमी देखते हुए इस प्लेयर को हिट किया जाएगा और वैसे केस में इनको ज्यादा विकेट मिल सकते हैं। I hope आपको सारी चीजें समझ में आ गई होगी। जैसा कि मैंने बताया कि टेलीग्राम पे मैं तीन ग्रैंड लीग की टीम देता हूं, स्मॉल लीग की टीम जिसे मैं खुद हाई इन्वेस्ट करके खेलता हूं वो भी देता हूं, जिसका स्क्रीनशॉट मैंने अभी आपको जस्ट ऊपर दिखाया है यहाँ पर दोस्तों, क्या आप ये देखिए, यहाँ पर मैंने सारी चीजें एक्सप्लेन करी है। टीम ऐसे देता हूँ तीन ग्रैंड लीग की, कैप्टन वाइस कैप्टन सब कुछ बताता हूँ। जो मैंने जीता वो स्क्रीनशॉट आप देख सकते हो टेलीग्राम पे जाकर के। और स्मॉल लीग में यार अगर आप पांच सौ हजार रुपये भी लगा करके बहुत ज्यादा अर्न करना चाहते हैं ना, ये चैनल आपके लिए बहुत बेस्ट है। नए हो तो भी पुराने हो तो भी जुड़िए जरूर, क्योंकि ग्रैंड लीग की टीम के साथ स्मॉल लीग की भी टीम देता हूं। कमेंट सेक्शन में लिंक मिलेगा, जाकर के जरूर जुड़िए। अब मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीजें बताता हूं। इंपॉर्टेंट चीजें वो जो आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेगा अपनी टीम को क्रिएट करने के लिए, और इनिंग वाइज मैं बताऊंगा, क्योंकि यार जब आप ये समझ जाएंगे तो आपका आपको आपको टीम क्रिएट करने में बहुत ज्यादा हेल्प मिल जाएगा। ग्रैंड लीग पिक की अगर मैं बात करूं, अगर पाकिस्तान सॉरी श्रीलंका पहले बैटिंग करे तो आपको इसमें से कम से कम दो प्लेयर आपकी हर टीम में होने चाहिए, और यहां से भी दो प्लेयर होने चाहिए हर टीम के अंदर, अगर पाकिस्तान पहले बैटिंग करे यानी श्रीलंका पहले बॉलिंग करे तो। तो ये जो ग्रैंड लीग पिक होते हैं, दो प्लेयर आपकी टीम के अंदर अगर नहीं है तो आपकी टीम यूनिक क्रिएट हो ही नहीं सकती है, आपकी टीम रैंक ही नहीं करेगी, रैंक कर ही नहीं सकती, ये बात ध्यान देना। श्रीलंका अगर बैटिंग करे तो जमन खान, कुशल मेंडिस, समार विक्रमा, शनाका, इसमें से कम से कम दो प्लेयर आप ट्राई करिए। श्रीलंका अगर पहले बॉलिंग करे तो पटिराना, सऊद शकील, नवाज, इफ्तिखार अहमद, इसमें से कम से कम दो प्लेयर होने चाहिए। अब बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की, लेकिन वीडियो को लाइक कर दो। वीडियो के लाइक के लिए मैं भूल गया यार, बताया नहीं आपको। वीडियो को अगर आपने लाइक नहीं किया है प्लीज लाइक करिए यार। जब भी मैं देखता हूँ ना दो ढाई हजार लोग लाइक किए होते हैं वीडियो को, तो मुझे बहुत खुशी होती है, दिल से खुशी होती है, क्योंकि यार कम से कम उतने लोग हैं जो जीत रहे हैं, विन कर रहे हैं, या जीत नहीं भी रहे उनको समझ में आ रहा है कि यार जो चीजें मैं बता रहा हूँ ना वो एक अलग लेवल की चीज है। हमारी डेली की कोशिश होती है कि हम अच्छा कर पाए, हम अच्छा जीत पाए, इसलिए मुझे काफी ज्यादा खुशी होती है। और मेरा हौसला अफजाई अगर आप करेंगे तो हम आपको ऐसे ही बेस्ट चीजें लाकर दे पाएंगे। देखिए हमारा मोटो ये नहीं होता है कि मैं आपको पहले वीडियो दे दूं, हमारा मोटो होता है कि यार हम जितवाएं, नहीं तो मैं बाकी यूट्यूबर्स के तरीके भी व्यूज गेन करने के लिए वन डे बिफोर वीडियोस का क्या कहते हैं उसको प्लान कर सकता हूं। ऐसा नहीं कि I can not do, but मेरी कोशिश होती है मैं आपको हंड्रेड परसेंट फुल अपडेट के साथ वो चीजें प्रोवाइड करूं जो फाइनल हो, फैटल नहीं हो, फाइनल हो, आप वो चीज यूज करके जीतो। तो इसलिए यार प्लीज इतना एफर्ट लगाता हूं तो आप लोग लाइक जरूर किया करिए, आपका लाइक है जो मुझे इतना मोटिवेशन देता है। देखिए श्रीलंका पहले बैटिंग करे ना तो कैप्टन वाइस कैप्टन ने आप कुशल मेंडिस, धनंजय डी सिल्वा, शाहीन शाह अफरीदी, उसके बाद गाइस यहाँ पर पैथम निशांका, बाबर आजम, चारिस लंका, इनको सीबीसी करके चल सकते हो। उसके बाद श्रीलंका पहले बॉलिंग करे तो इमामुल हक, बाबर आजम, मोहम्मद नवाज, रिजवान और पथिराना को करके चल सकते हो। पथिराना की जगह पर आप अपनी टीम के अंदर किसी स्पिनर को भी ले सकते हो, लेकिन मेरा मानना है कि यार आज ना पेसर्स भी विकेट निकाल करके जाएंगे, इसलिए मैं दो प्लेयर को अंडरस्टिमेट नहीं कर रहा हूं, पथिराना को एंड शाहीन शाह अफरीदी को, ये मेरा बिलीव कह रहा है। तो और हाँ दोस्तों, नए हो चैनल पे तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके करके रख लेना, क्योंकि इससे आपको काफी ज्यादा हेल्प मिलेगा। जब भी लेट से भी वीडियो डालूंगा, एक घंटे पहले भी वीडियो डालूंगा तो आपको नोटिफिकेशन जाएगा और आप फिर मिस नहीं कर पाएंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें श्रीलंका के पहले बैटिंग के अंदर फिक्स प्लेयर की, किसको लेना है किसको नहीं लेना है, तो कुशल मेंडिस को लेकर के जाना, असलांका को लेकर के जाना, धनंजय सिल्वा को फिक्स लेकर जाना, शाहीन शाह अफरीदी, बाबर आजम, मोहम्मद नवाज, इमामुल हक, ये हमारे फिक्स प्लेयर होंगे। और श्रीलंका पहले बॉलिंग करे तो आपको लेके जाना रिजवान को, बाबर आजम, इमामुल हक, मोहम्मद नवाज, चारिस लंका, धनंजय सिल्वा या फिर पथिराना, जैसे कि मैंने बताया पथिराना की जगह स्पिनर को प्रेफर कर सकते हो, सिल्वा को मैंने यहाँ पर किया है और निशांका को। I hope guys यहाँ तक कोई भी डाउट नहीं हो, डाउट होगा तो कमेंट करना, मैं कोशिश करूंगा रिप्लाई कर दूं। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, वहां पे बातचीत करने के लिए टेलीग्राम से तो जुड़ना ही है। और आप चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करके जाना, लाइक नहीं किया तो प्लीज लाइक करके जाइए यार, आपके लाइक से हमें काफी ज्यादा अच्छा लगता है। फिलहाल वीडियो में इतना ही दोस्तों, मैं मिलूंगा आपसे किसी लॉजिकल वीडियो में, तब तक के लिए stay healthy and bye bye.